पूरे ओपरेशन को ड्रोन की मदद से अंजाम दिया आपको एक आतंगी के मारे जानी की तस्वीर भी हमने दिखाई अब आपको एक और मैं तسبीर दिखाओंगी ये तस्वीर उस स्कूल की है जहां अतंगी चिपे हुए थे आप देखिए कैसे सेना के जवान पूरे ओपरिशन को ड्रोन की मदद से अंजाम दे रहे हैं वीडियो में देख सकते हैं कि एक आतंकी कैमरे में जो कैमरे की नजर से आप देखिए कि कमरे में एक आतंकी गिरा हुआ नजर आ रहा है वो भी सुरक्षा बलो की गोली का शिकार हुआ है सुरक्षा बलो ने तीन आतंकियों को धेर कर दिया है ये सारी आतंकी यहां एक स्कूल में छिपे हुए थे इंडिया टीवी के टीम भी ग्राउंड जीरो पर पहुची जहां पर ये आतंकी छिपे हुए थे वहां से मैं आपको एक रिपोर्ट दिखाऊंगी मेरे पीछे आप ये तस्वीर देख सकते है ये एक प्रेविट स्कूल की इमारत है दो मिंजला ये इमारत है और मिलिटन्ट यहां पर छुप गए और उसके बाद उन्होंने स्कूर्टी फोर्स पर जो है गोलियां चलाई और फरार होने की कोशिश की लेकिन हर एंटरी और एक्जिट पॉइंट पूरी तरह से सील कर दिया गया था इसलिए मिलिटन्टू के फरार होने की कोशिश जो है वो नाकाम हो गई और हलांकि रात का समय था आपरेशन को होल्ड पे रखा गया और सुबा जैसे ही दुबारा सूरज की किरने निकली तो आपरेशन को दुबारा रिजूम किया गया तो यह तस्वीर आप देख सकते हैं इस बिल्डिंग में जहां तक दीवार पर नजर जाएगी आपको यहां पर गोलियों के निशान दिखाई देंगे और यहां पर कून के निशान भी जो है वो साफ तोर पर देखे जा सकते हैं और मिलिटन्टू ने जो है इस इमारत से फिर बाहर जाने की कोशिश की ताकि वो पास में जो रहाईशी इलाका है वहां पर छुप सके लेकिन हर एंट्री और एग्जिट पॉइंट पूरी तरह से सील किया गया था इसलिए मिलिटन्टू की वो कोशिश जो है नाकाम होगी और पिर ड्रोन की मदद से जो है मिलिटन्टू की लोकेशन जो है वो ट्रेस की गई और उसके बाद मिलिटन्टू के खिलाब बड़े पैमाने पर सूरज की पहली किरनों के निकलने के साथ ही ऑपरेशन शुरू किया गया यह तस्वीर आप देख सकते हैं यह प्रेविट स्कूल की बिल्डिंग बताई जा रही है इसमें जहां तक आपकी नजर जाएगी आपको सिर्फ गोलियों के निशान दिखाई देंगे लेकिन मिलिटन्टू के खून के जो निशान यहां पर है उसे आप साफ किया जा रहा है और इस बिल्डिंग के बारे में आप देख सकते हैं कि इसकी जो टोपोग्राफी है यह बिल्कुल रहाशी इलाके से सटेख हुई बिल्डिंग है और यह तस्वीर आप देख सकते है कि इस इमारत का कोई भी हिस्सा आपको सामानी दिखाई नहीं देगा चारूं तरफ से इस इमारत में गुलियों के निशान जो है वो दिखाई देंगे इस लाट जो है इसकी वो पूरी तरह से जमीन बोस हो चुकी है और ये चट जो है ये वाल जो है आप देख सकते है कि किस तरह से पूरी तरह से खित्म हो चुके है क्यूंकि मिलिटएंट जो थे वो तीन लोकेशन से सेक्योर्टी पॉर्सस पर लगातार फाइरिंग कर रहे थे उनकी कोशिश थी कि जादा से जादा से क्योर्टी फोर्स को नुक्सान पहुंचाया जा सके लेकिन ड्रोन की मदद से जो है उनकी हर मॉमेंट को जो है वो कैप्चर किया जा रहा था और उसी जगा पे टार्गेट किया जा रहा था जहां पर मिलिटेंट्स छुपे हुए थे मिलिटन्टू ने हालांकि फरार होने की कोशिश भी की लेकिन उनकी कोशिश जो है वो नाकाम हो गई और एक बहुत बड़ी सफलता जो है वो सुरक्षा बलू को मिली है क्योंकि जमुर कश्मीर में विदान सबा के चुनाओं हो रहे हैं क्या वो रैली के दौरान किसी बड़े हमले को अंजाम देने की फिराक में थे या फिर नाशनल हाईवे जो इस से पास में ही नाशनल हाईवे पड़ती है वहाँ पर सिक्योर्टी फोर्स को नुकसान पहुचाना था उन पर हमला करना था ये फिलाल जो है इस पर पूरी जान जो है वो शुरू कर दी गई है जमुर कश्मीर पुलीस की तरफ से लेकिन कहीं न कहीं चुनाओं से पहले और खासकर पदान मंतरी नजंदर मोदी के सरीनगर के उननीस तारीक को दोरे के दोरान सिक्योर्टी फोर्स को पहले ही अलर्ट पे रखा गया था और उसी ऐलर्टनस की वज़े से एक बहुत बड़ी सफलता जो है सुरक्षा बलू के हाथ लगी है तीन मिलिटेंस मार गिराये जा चुके हैं और माना जा रहा है कि उसमें से दो मिलिटेंट वोर्डनर से एक मिलिटेंट जो है वो लोकल हो सकता है उनकी किस संगशन से वो स बेड़ मानी जा रही है जिसमें तीन मिलिटेंट जो है अब तक मार गिराये जा चुके हैं इस ऑपरेशन में और मारे गए मिलिटेंटों के पास से बारी मातरा में उनका खत्यार और गोला बारूत भी बरामत कर लिया गया है